अस्सलाम वालेकुम, hello and welcome back to another weeklyvlog। कैसे हैं आप सब? और यहाँ पे रात का टाइम है ये, और मुझे लगी है भूख नींद में उठने के बाद, तो मैं खा रही हूँ आलू मेथी की सब्ज़ी और रोटी, साथ में ली है थोड़ी सी चाय, और अब मैं इसे थोड़ा इंजॉय करूँगी। ये है नेक्स्ट मॉर्निंग और हम आए हैं केरिया तोड़ने। और ये जो पेड़ है ना, इस पे साल में दो बार केरिया आती है। एक बार अभी आई है, फिर वापस से इस पे फूल आएंगे और फिर केरिया आने चालू हो जाएगी। तो यहाँ पे हम केरी तोड़ रहे हैं, इसका बनाएंगे अचार और कुछ केरियों को हम नमक मिर्ची लगा के खाएंगे। बहुत टेस्टी होती है इस झाड़ की केरी। और ये है जो-, जोई। जोई यहाँ पे अम्मी के साथ हमें सबको देख रहा है कि सबके सब बाहर क्या कर रहे हैं। और यहाँ पे हो रहा है छोटा-मोटा जुगाड़, और मेरी बहन आई है पूरी थैली के साथ, थैली वगैरह सब प्रिपरेशन के साथ आई है ताकि वो केरी ले जाए यहाँ से। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और व्लॉग को लाइक करें। और मुझे अगर कोई सजेशन देना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, या कोई और वीडियो देखनी है तो वो भी ज़रूर सजेस्ट करें। पहले एक आंटी थे, क्रिश्चियन आंटी, जो ग्राउंड फ्लोर पर रहते थे, उनके सामने ये झाड़ है। तो वो क्या करते थे, जब भी केरिया आती थी वो तुड़वाते थे और सब आस पड़ोस वालों को पाँच पाँच छः छः केरिया देते थे, बांट देते थे, मतलब खुद अकेले नहीं रखते थे। लेकिन उनकी डेथ हो गई और फिर उनके जो बेटे थे वो यहाँ से चले गए शिफ्ट होके। तो उसके बाद जिसकी जो जब मर्ज़ी आती है इस पे से तोड़ते हैं, पानी डालने कोई नहीं आता, लेकिन केरिया तोड़ने ज़रूर आते हैं। तो यहाँ पे भी हम जब तोड़ रहे थे तो काफ़ी लोग आ गए थे कि हमें भी चाहिए, तो उनसे शेयर किए कुछ केरिया। और यहाँ पे आप देखो कितनी अच्छी लग रही है ये, जूम करके मैं जो दिखा रही हूँ, सब एक साथ टूट गई। ये है कोको, और कोको हमारी मेहमान कैट है। ये कुछ कुछ टाइम के लिए आ जाती है जब इसके फैमिली, अ, बाहर कहीं जाती है तो वो यहाँ आ जाती है इंजॉय करने के लिए। और यहाँ पे वो एक दिन थोड़ी परेशान सी रहती है कि कहाँ आ गई, फिर उसे याद आ जाता है कि यहाँ मैं आते रहती हूँ। तो ये अब ठीक है, कंफर्टेबल हो गई है और इन्जॉय कर रही है। और ये आती जाती कैट्स की सबकी टेल पे मार रही है और बहुत ज़्यादा मस्तीखोर हो गई है। तो इसकी मस्ती देखिए।
मैं वर्क प्लेस पे आ गई थी और ये है नेक्स्ट डे। बीच का मैंने कवर नहीं किया क्योंकि वही रेगुलर routine थी मेरी। तो यहाँ पे इनकी मस्ती चल रही है, दोनों शेरू और ग्रे खेल रहे हैं। अब है इवनिंग का टाइम और मुझे ये कैट मिली है। बहुत छोटी सी कैट है, होगी ये थ्री टू फोर मंथ्स की। और ये है एक्सीडेंट केस, जिसकी एक्सीडेंट की वजह से ये चल भी नहीं रही ठीक से और इसका जो राइट हैंड का जो शोल्डर है वो भी बर्न हो गया है। अभी मैंने फ़र्स्ट एड कर दिया है और इसे कुछ मल्टीविटामिन्स दी है। एक दो दिन में मैं वेट विज़िट करूँगी, तब तक के लिए मैं ही इसे मेडिसिन और इसका जो ऑइंटमेंट है वो लगाऊँगी और देखते हैं आगे क्या कर सकते हैं। इसके लिए मेरी फ्रेंड्स ने मुझे हेल्प की है। नेक्स्ट डे वेट विज़िट कर रही हूँ मैं। ग्रे की तबीयत अचानक ख़राब हो गई है, वो वॉमिट कर रहा है, तो उसे ले जाना था, तो साथ में मैंने सोचा कि ये कैट को भी ले जाती हूँ। इसका नाम मैंने रखा है स्वीटी। तो अब हम जा रहे हैं वेट के पास और ये स्पॉन्सर किया है मेरे कुछ फ्रेंड्स ने। अब हम आ गए हैं क्लिनिक और यहाँ पे हम वेट कर रहे हैं अपनी बारी का। आने के बाद क्लिनिक से इन लोग थोड़ा अच्छा फील कर रहे थे। तो ग्रे जो पूरा दिन उसने कुछ नहीं खाया था, ट्रीटमेंट होने के बाद एक दो घंटे के बाद इसने खाना स्टार्ट कर दिया। तो ये इवनिंग में इसे मैं फीड कर रही हूँ। तो इसको जो प्रॉब्लम है वो है कोल्ड का, कंजेशन हो गया है इसे, और जिसकी वजह से ये स्मेल नहीं कर पाता, तो ये खाता भी नहीं है और इसको हल्का सा फीवर रहता है, बॉडी टेम्परेचर लो हो जाता है। यहाँ पे मैं अभी कर रही हूँ इसकी क्लीनिंग एंड ड्रेसिंग। तो इस दिन में तीन बार क्लीन करना है और तीन बार ये ऑइंटमेंट लगाना है और सुबह शाम की इसे मेडिसिन देनी होती है। तो अब मैं वही कर रही हूँ और आप सबसे रिक्वेस्ट है इन दोनों बच्चों के लिए प्रे करना कि मैं इनका ट्रीटमेंट कराऊँ और ये ठीक हो जाए। ग्रे काफ़ी टाइम से बीमार है, उसे कोल्ड हुआ है और बहुत दिन से उसका ट्रीटमेंट चल रहा है, बट अब अचानक से वो बीमार हो गया है। कुछ दिन ठीक था, अब फिर से बीमार हो गया है। तो आप सब प्रे करना ग्रे के लिए कि वो ठीक हो जाए। डॉक्टर ने एडवाइस किया है उसे एक्सरे तो मैं अब नेक्स्ट एक्सरे करवाऊँगी उसका, क्या प्रॉब्लम है जानने के लिए। और ग्रे लॉकडाउन में रेस्क्यू किया था और तब भी वो काफ़ी बीमार हालत में मुझे मिला था। इसकी पिक्चर आप देख सकते हो। यह है किट्टू। रात में हम बाहर आए हैं वॉकिंग के लिए। अम्मी ने कहा कि इसे थोड़ा घुमा लाओ, क्योंकि ये काफ़ी टाइम से ये बोल रहा है, म्याऊं म्याऊं कर रहा है तो मैं इसे लेकर आई हूँ और इसे बॉडी हार्नेस पहना लिया है ताकि ये वॉक कर सके। साथ में हमारे आई है टैबी, जो कि यहाँ वहाँ भाग रही है तो इसे मैं वॉक करा रही हूँ। किट्टू भी एक रेस्क्यूड कैट है 2013 में इसे रेस्क्यू करा था और इसे डॉग अटैक किया था किसी डॉग्स ने तो उस टाइम पे भी वन टू मंथ्स तक इसका ट्रीटमेंट चला और उसके बाद ये कुछ इस तरह से चलने के काबिल हुआ है। काफ़ी बुरा अटैक किया था इसे, बहुत ज़्यादा इंजर्ड था ये। है नेक्स्ट मॉर्निंग, आज है डेट ट्वेंटी टू और मैं आई हूँ ग्रे को लेकर एक्सरे कराने के लिए। यह है दूसरा क्लिनिक, एक्सरे के लिए यहाँ आई हूँ। वहाँ पे एक्सरे की फैसिलिटी नहीं थी। एक्सरे हो गया है ग्रे का और अब हम जा रहे हैं पहले वाले क्लिनिक में जहाँ पे ट्रीटमेंट चल रहा था। बस अब हम पहुँचने ही वाले हैं वहाँ पर। तो एक्सरे देखने के बाद वो सजेस्ट करेंगे कि इसे अब नेक्स्ट क्या ट्रीटमेंट देना है। और ये काफ़ी इरिटेट हो गया क्योंकि हम लोग काफ़ी देर से बाहर है और ये केज में है ऐसे ही, तो ये काफ़ी इरिटेट हो जाता है और गुस्सा करने लगता है। तो गुस्से में ये करता है, पेपर जो इसके नीचे बिछाती हूँ मैं, वो फाड़ने लगता है। तो उसके छोटे छोटे पीस इसने कर चुके हैं और ये इस तरह से अपना गुस्सा निकालता है। तो ग्रे की ये एक आदत है। एक rescuer की लाइफ ऐसी होती है। जब मैं निकली थी तब हो रहे थे चार बज रहे थे और अब आठ बज गए। तो चार से आठ बजे तक मैं एक्सरे और ट्रीटमेंट के लिए इतना टाइम लग गया। तो अभी मैं जा रही हूँ वापस से इसे अपने वर्क प्लेस पर लेकर। और जो स्वीटी है उसे मैंने यहाँ रखा है स्टोर रूम में, तो ये बेचारी रात में यहीं पे रहेगी। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इन दोनों बच्चों के लिए दुआ करना, ये जल्द से ठीक हो जाए। और मेरा ब्लॉग यहीं तक था। आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में मिलूंगी। अल्लाह हाफिज़।